नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel में। मैं हूं आपका दीप और आज हम आपको सिखाएंगे कि KML से अपन Excel file, proposed work की Excel File कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हम उस KML को खोल लेंगे जिससे हमको प्रपोज्ड वर्क की Excel File बनानी है, वर्क लिस्ट बनानी है। तो उसमें से वो वाला फोल्डर चूज़ करेंगे जिसको हमको एक्सेल शीट में कन्वर्ट करना है। बाकी डाटा को हम KML नहीं बनाएंगे, एक्सेल में नहीं लेंगे, बहुत सारा डाटा एक्सेल होता है। हम प्रपोज वर्क की को सेव एज कर KML में सेव कर लेंगे और ये हमने डेस्कटॉप पर सेव कर लिया, ये हमारी फाइल आ चुकी है। अब हम कोई भी Excel File यदि आपके पास पहले से खुली हुई है तो उसमें भी ओपन कर सकते हैं या फिर एक नई Excel File क्रिएट कर सकते हैं। एक हमने नई Excel File क्रिएट कर अब हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद फाइल में जाएंगे, जैसे फाइल खोलते हैं फाइल में जाएंगे, कोई भी फाइल खोलते हैं ओपन करेंगे, ब्राउज़ करेंगे। अब यहाँ आपको एक विशेष चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ टाइप ऑफ फाइल, फाइल कौन कौन सी फाइल, यहाँ ऑल Excel File दिख रहा है ना। अब आप इसमें देखेंगे डेस्कटॉप पर हमने सेव किया था तो Excel File ही दिखेंगी। अब हमको यहाँ ऑल फाइल्स करना है, ये विशेष ध्यान रखना है, इस पर ऑल फाइल्स करना है तभी आपको KML दिखेगी। इसमें देखिए अब सारी फाइल्स दिखने लगी जो हमने आपके प्रपोज वर्क की KML सेव की थी। अब हम उसको ओपन करेंगे, तो ये हम सेलेक्ट करके और ओपन करेंगे। ओपन करते ही एक रॉक विंडो खुल के आएगी, इसको यस करेंगे, ज़्यादा ध्यान नहीं देना, इसको भी यस करेंगे, डिफ़ॉल्ट रहने देंगे जो भी है, ओके करेंगे। ओके करते ही आपकी जितना भी सारा आपका डाटा KML में था वो सारा एक्सेल में कन्वर्ट हो चुका है। अब इसमें इतना सारा डाटा कन्वर्ट होता है, आपके जितने तरह के फोल्डर्स, लाइंस, पॉइंट सभी के डाटा देता है वो। इसकी लैंग्वेज होती है KML की जो लैंग्वेज होती है की होल्स लैंग्वेज, उस लैंग्वेज में कन्वर्ट करके सारा एक्सेल में शो कर देता है। तो हमको सिर्फ और सिर्फ वर्क लिस्ट की आवश्यकता है, तो हम बाकी का डाटा डिलीट देख डिलीट मारेंगे। सबसे पहले हम बुक फोल्ड वो लाइन, रो और कॉलम देख लेंगे जिसमें हमारे वर्क है, तो वो डिलीट ना करें। इसमें बहुत सारा डाटा है तो हम एक एक करके कॉलम और रो को डिलीट करते जाएंगे।
इसमें एक और आपके जितने यदि आपने पॉइंट दिए हैं तो पॉइंट वाइज आएंगे। यदि आपका लीजेंड बना हुआ है तो लीजेंड के हिसाब से हर एक पॉइंट का लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड आएगा। तो इसके लिए हम सिर्फ और सिर्फ वर्क नेम पर फिल्टर लगाकर बाकी का डाटा डिलीट मार देंगे, जिससे सिर्फ और सिर्फ वर्क का ही हमारे पास लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड रहे। बाकी आपके लीजेंड में हर एक पॉइंट हर एक नेम का लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड आता है। लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड सेम रहता है, पर इतने सारे लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड का हम कुछ नहीं करेंगे। इसके बाद ये देखिए हमारे सारे वर्क निकल के आ चुके हैं। देखिए contour, contour trench, contour trench, boulder, plantation, check dams और इनके हमारे लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड। अब हमारे ये एक ही कॉलम में सारे लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड आ रहे हैं, तो इसको हम अलग करने के लिए सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद एक ऑप्शन होता है डाटा, डाटा में जाएंगे। डाटा के बाद टेक्स्ट टू कॉलम। अब इसको हम सेपरेट कॉलम में करेंगे। इसमें नेक्स्ट कर कर कॉमा से सेलेक्ट करेंगे, कॉमा से ये अलग हो जाएगा और फिनिश कर देंगे। ये देख, ये हमारा लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड अलग-अलग कॉलम में हो चुका है। फाइनली ये एक्सेल शीट तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए, जिससे मैं मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। धन्यवाद।